इंडिया बुलेट ट्रेन के ट्रैक को एलिवेटेड क्यों बना रहा है, जबकि ये ट्रैक्स तो जमीन पर भी बनाया जा सकते हैं? फिर क्यों इतना पैसा इंडिया इन ब्रिजेस और ट्रैक को बनाने में खर्च कर रहा है? तो दोस्तों, इसके दो बड़े सिंपल से रीजन है। रीजन नंबर वन है ग्राउंड लेवल का इक्वल और प्लेन ना होना। कुछ किलोमीटर के बाद ग्राउंड लेवल्स पे अप्स एंड डाउन हमें देखने को मिलते हैं और बुलेट ट्रेन स्पीड ट्रेन है जो 300 किलोमीटर से भी ज्यादा तेज रफ्तार से चलती है। इस रफ्तार पर चलने के लिए ट्रेन को चाहिए एकदम लाइन जो कि एलिवेटेड में पॉसिबल है। एंड सेकंड रीजन है सेफ्टी। इतनी हाईटेक ट्रेन को ग्राउंड लेवल पर चलाया जाएगा तो एक्सीडेंट का खतरा ज्यादा होता है।